नमोश शेतकरी महासम्मान निधी योजना किसानों को निश्चित आय उपलब्द कराने हेतू प्रधान मंतरी माननिय श्री नरेंदर जी मोदी की संकलपना से एक परवरी 2019 से देश भर में पीम किसान योजना की शुरुवात हुई इस योजना के माध्यम से लाभार्थी किसान परिवार को प्रतिवर्ष तीन किष्टों में कुल 6,000 रुपेओं का लाब मिल रहा है इसी योजना से प्रेरित होकर महराष्टर राज्य के मुख्यमंतरी माननिय श्री एकनाजी शिंदे उपमुख्यमंतरी माननिय श्री देवेंद्रजी पढणविस उपमुख्यमंतरी माननिय श्री अजीद दादापवार और कृषिमंतरी श्री धनन जैजी मुंडे के नेत्रित्व में महराष्ट के डबल इंजिन सरकार ने अब किसानों को अतिरिक्ट 6,000 रुपे की राशी नमो शेतकरी महसंमान निधी योजना के माध्यम से देने का संकल्प लिया है इस हेतू सन 2023-2024 महराष्ट सरकार ने 6,900 करोड रुपे का प्रावधान किया है इस योजना के कारण अब लाभार्थी किसान परिवारों को प्रतिवर्ष केंद्र सरकार के रुपे 6,000 अधिक महराष्ट सरकार के रुपे 6,000 ऐसे कुल 12,000 रुपेओं का लाभ मिलेगा आज माननिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र जी मोदी के शुब हाथूं से महराष्ट सरकार की नमुशेतकरी महसम्मान निधी योजना के अंतरगत महराष्ट के 85,60,000 लाभार्थियों को 1700 करोड से अधिक रुपेओं की पहली किष्ट दी जा रही है इन सभी लाभार्थियों को महराष्ट सरकार की ओर से हार दिख बधाई